Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे आपका, और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे कि ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटके में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 21 फरवरी 2023, फागुन शुक्ल प्रतिपदा पर चंद्रमा कुंभ राशि और शतभिषा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा तीन, शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा शाम को तीन बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक। त्रिपुष्कर योग रहेगा सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को बारह बजकर बारह मिनट से लेके दोपहर में दो बजकर अट्ठावन मिनट तक। विशेष क्या है? फुलेरा दूज है। और इस दिन विशेष क्या है? फागुन चंद्र दर्शन पर्व है। और ऐसे में चंद्रमा का जो उदय होगा वो होगा शाम को सवा छह बजे। और हमारा विशेष उपाय जो है वो भी फागुन चंद्र उदय से ही संबंधित है, चंद्र दर्शन पर्व से ही संबंधित है। बताएंगे आपको सौभाग्य की प्राप्ति कैसे होगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। कार्यस्थल पर विवाद के योग हैं, गुस्से पर काबू रखें, उधार दिया हुआ पैसा फंसने के योग हैं, प्रेमी से मन की बात कहेंगे, संतान से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि मस्तक पर सिंदूर से तिलक करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। जीवन शैली में बदलाव आएगा, कारोबार में विस्तार की योजना बनाएंगे, संपत्ति को लेकर विवाद के योग हैं, दूर के रिश्तेदार घर आएंगे, सेहत ठीक रहेगी। उपाय ये करें कि जेब में गेहूं के दाने रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। ऊर्जावान महसूस करेंगे, हर काम पूरा होगा, निजी जीवन में दूसरों को दखल न करने दें, दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, परिजनों की सेहत में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि पीपल के नीचे तेल का दीपक करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। नई कारोबारी योजना से लाभ होगा, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, संतान को लेकर चिंता रहेगी, वाहन सावधानी से चलाएं, मन पूजा पाठ में लगेगा। उपाय ये करें कि गरीब बालक को गुड़दान करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। अपनों से धोखा मिलने के योग हैं, नेतागणों को संपर्क से लाभ होगा, आय में वृद्धि होगी, पिता से मतभेद के योग हैं, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में प्रसाद चढ़ाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। भविष्य को लेकर चिंतित रहेंगे, मन में बुरे विचार आएंगे, पारिवारिक माहौल अच्छा रहेगा, दोस्तों के साथ में घूमने जाएंगे, नौकरी में ट्रांसफर के योग हैं। उपाय ये करें कि चमेली की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। सहकर्मियों से मनमुटाव के योग हैं, गुस्से पर नियंत्रण रखें, आय के नए मार्ग स्थापित होंगे, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, धार्मिक कार्यों पर धन खर्च होगा। उपाय ये करें कि जेब में लाल रंग का रुमाल रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सेहत में सुधार आएगा, मन में कई विचार आएंगे, कारोबार में ला में बड़ा लाभ होगा, संपत्ति के विवाद पक्ष में रहेंगे, सरकारी काम पूरे होंगे, यात्रा के योग हैं। उपाय ये करें कि थोड़ा सा शहद खाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। संतान से मनमुटाव के योग हैं, खर्चों को लेकर चिंता रहेगी, कुंवारों की शादी पक्के होने के योग हैं, कारोबारी योजना बनाएंगे, वाहन सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि बालकनी या छत पर दीपक करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। सुख सुविधाओं पर धन खर्च होगा, उन्नति से लोग कुछ नाखुश रहेंगे, कामकाज से अधिकारी प्रभावित होंगे, विदेश से लाभ के योग हैं, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि पूजा घर में तांबे के पात्र प्रयोग में लें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। मित्रों के सहयोग से खास काम पूरे होंगे, संबंधों में मजबूती आएगी, आलस्य अधिक रहेगा, आर्थिक मामले पक्ष में हल होंगे, नेताओं को सम्मान मिलेगा। उपाय ये करें कि किसी वृद्ध भिखारी को मिठाई दान करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। रिश्तेदारों से मतभेद के योग हैं, संयम बनाए रखें, अचानक धन लाभ के योग हैं, कारोबार में शत्रुओं से सावधान रहें, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि घर की दक्षिण दिशा में सुगंधित धूप करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जिससे सौभाग्य की प्राप्ति होगी। देखिए खास दिन है, दिन है फागुन के चंद्र दर्शन पर्व का। जब अमावस्या के बाद पहली बार चंद्रमा क्षितिज पर नजर आता है उसे चंद्र दर्शन पर्व कहते हैं। फागुन तो वैसे भी चंद्रमा का महीना है, दिन बड़ा विशेष बन गया। तो ऐसे में क्या करें, चंद्रमा का पूजन करें और चांदी के सिक्के पर थोड़ा सा सिंदूर लगाकर चंद्रदेव पर चढ़ाकर उसे सिक्के को तिजोरी में स्थापित कर दें। निश्चित रूप से सौभाग्य की प्राप्ति होगी। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम विभांशु नमः। आश्वस्त करता हूं सौभाग्य की निश्चित प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।